जैहिन दोस्तों आप देख रहे हैं एक्जामिट जी और इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ किस पकार से मेंस का फॉर्म आई-एस मेंस का फॉर्म बरा जाता है और क्या-क्या इसमें फीचर होते हैं जो आप कंफ्यूज कंफ्यूज हो सकते हैं आप बरते समय आने वाले समय में रियल्ट आ सकता है लगवग इसी महीने के लाष्ट तक तो उसके बाद आपको फॉर्म बनना पड़ता है कुछ लोगों का तो जरूर होगा तो आप पहले से ही सोचना स्टार्ट कर दें कुछ चीज हैं तो उसके ईमेल ID देनी पड़ती है और और पोउसक्त वो देना पड़ता है और जывает कुझए पहले से फिल अप रहता है आपको किस लेंग्विज में देना है पिपर फर्स्ट जो है जैसे आप चूज करते हो ना बाइस वासाओं से एक बासा जो आप हिंदी ही चूज करेंगे जाए तो हिंदी ही आपको लिखना यहां पर पब्लिक जैसे कोई भी सब्जेक्ट आप ले सकते हो दो हर पंद्रें से एक नई चीज जूरी है कि क्या चीजे देना पड़ता है तो अब दो आर पंद्रें के बाद ऐसा होता था कि एक ही लर्म में चीज होती थी लेकर आभी गया है मेंक किसी भीकी तीजी और परी में इंटर्वीव में आप कोई भी लेगवे चूज़ कर सकते हो और देख लेते हैं क्या क्या फीचर है इसमें देखे सबसे मेंक्ट्पॉन जो होता है आपका यह होता है 17 नमबर पर इंप्लॉई हैं अगर आप तो आप एक तरह से इसमें दे देंगे किस पकार से इंप्लॉई हैं जो भी है चीज़ें देंगे आप और उस समय में तो नहीं था और नेक्स्ट जो ठारेबर पॉइंट है इसमें आप दे देंगे प्राइज मेडल नोबल स्कॉलर्शिप तो मेर आपको लीडर्शिप करने का मौका मिला कभी तो यह भी चीज़ें बता दीज़ेगा यहां पर क्योंकि यहीं एक तरह से आपके इंट्रिव्यू का पूरा पूरा अधार यहीं से बनेगा और आपको वही सबसे बड़ी चीज जिसके बारे में लोग पूछते हैं देखता हूं तो बहुत देखता हूं मैं इवनिंग बॉक पर जाता हूं और थोड़ा अकेला बैटना में पसंद करता हूं तो वह भी चीज़ें मैंने लिख देती यहां पर और इसका इंट्रिवू पर कोई ज्यादा फरक नहीं पड़ता है बहुत ही बेसिक कुशन आते ह और इससे आप जो भी है आप अपने दिन बर का एक तरह से रूटीन निकाली आप करते क्या हो तो उसी के अंतरगत यह चीज़ें निकल जाती है जैसे मैं थोड़ा फेसबूक पर थोड़ा ज्यादा एक्टिव रहता था यानि एक तरह से तो मैंने दे दिया था एक्टिव कौन सा फोर्म होता है जो रखा रहता है वह पर और सबसे में पॉइंट होता है यापको होता है कड़ आपको पता हुआ कि यह उतigne होते हैं यहां पर आम मांगत करते हैं अपनी सब्रेश की तो आइस कारड़ का मोह इन पढ़ता है जैसे पहले नमर्स मैंने यूपी रखा था तो मैंने पहले नमर पर यूपी कर दिया था जैसे 17 नमर पर आंदर प्रदेश तो इसका भी इसका आई एसका और इसका अलग-अलग कर सकती हो आप और चाहे तो एक जैसा रहने दीजिए तो यह इंप्रेटेंट चीज़ है तो यहां भी पांच नमर पर यह रखा सेम सेम कर दिए कोई दिक्कत नहीं है उसमें बस पहला और दूसरा केडर जो है मेन है उन्हीं में से जादातर लोगों को मिल जाता है बाकी तो फिर उनके उपर होता है कि कहां पर वो केडर करते हैं और एक पॉइंट यह इंपोटेंट होता है कि आपको सर्वीसेज जो जाने के कारण कोई भी सर्विसेज अलॉट नहीं हो पाई है और इसा ही हुआ था 2004 के जो 5 tut rank आई थी उनकी आहा उस केस ें ऐसा ही हुआ था उनको सर्विसेज जो है अलॉट नहीं हो पाई थी पहले जो एक्जम दिए थि उसमें वरपाया उन्होंने बताया था बर नहीं पाया थे उन्होंने के वल यह की अटेंड गया था के वल यह ias का भागि के अटेंड नहीं किये थे इस वाज से उनको कोई विसहर्व से नहीं मिले थे जैसे सभी लोग जो है आई एस को ही प्रेफरेंस देते हैं पहरे नंबर पर और इंडियन फोरेंस सर्वेस होता है इससे आप दूसरे नंबर पर रख सकते हैं चाहिए तो मुझे तो पसंद नहीं था यह तो नोट अप्ट मैंने लिख कर दिया था यहां पर छोड़ देते हैं जिए नाइन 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 जिन्द्वाइब कर देते हैं जिससे अपने आप ही यह नौट अप्टेट लिखा आ जाता है और इंडियन पुलिस सर्विस सेकेंड जैसे चुना और थर्ड मेंने आई आई आर प्रेश चुना था कॉष्टम एन एक साइस वाला सेंट्र एक साइस वाला और उसके बाद मैंने तीसरे चौथे नमबर पर जो है यह तर रिसे ऐसे आपको अलउट यहां पर चुननी हें मतलब हाप जाता है है कोई दिक्कत नहीं है और जो इंट्रेवी बौर्ड के सामने जो सीट रहती है वो रहती है के यहां पर आने पारा था है सब्सक्राइश मैंने इसके बाइप तो इसमें आपका सारी चीज रहतिया देखिये, रोल नम्र तो रहता ही रहता है आपका, examination निम रहता है, और आपका नाम रहता है, डेटर पड़ता है, आपका optional subject वो रहता है, आप कहां से हो वो रहता है, और जो मैंने आपको महित्पूर्ण आप या पर पूरा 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 इंट्रिवू जो रहता है वो इसी पर आधारत रहता है आपका जी एस करेंट वेजट और आपकी होबीज और सब्जेक्ट और आपका अकेडमिक थोड़ा सा तो ये चीज़े रहती है उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करें और नेक्स्ट वीडियो मताएंगे मेंस का जो फोम होता है वो कैसे भरा जाता है और क्या-क्या चीज़े उसके अंतरगत होती है तो जिनोंनों सब्सक्राइब ने गया सब्सक्राइब कर लें और देखते रहें एक्जामेडी जैहन जैबारत तन्यवाद